Hello friends, welcome to tasty food with sangeeta. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही खास टिप्स एंड tricks जो आपके काम को बहुत ही आसान बनाएंगे, साथ ही आपके काम से रिलेटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर देंगे। टिप नंबर वन, ये टिप है रोटियों के बारे में। जब भी हम कैसरोल में रोटियां रखते हैं तो हमारी नीचे वाली एक दो रोटियां क्या होता है, पसीज जाती हैं, नम हो जाती हैं, गीली गीली सी हो जाती हैं। तो आपकी रोटियां बिल्कुल ना पसीजें, गीली गीली ना हो, इसके लिए एक टिप शेयर कर रही हूँ। सबसे पहले तो कैसरोल को अच्छे से पोंछ लें, इसमें पानी वगैरह ना हो। और दूसरी बात, कैसरोल में आपको कोई कपड़ा, कोई भी टिश्यू पेपर नहीं लगाना है। आप क्या करें, इस तरीके की कोई प्लेट, कटोरी ले लें जो थोड़ी सी गहरी हो, जैसे हलवा प्लेट वगैरह होती है, या फिर आप इस तरह टिफ़िन का कोई ढक्कन वगैरह ले सकते हैं। अब इस कटोरी को बिल्कुल सेंटर में रख दीजिए कैसरोल के, और अब जो आपने चपाती बना के तैयार की है वो गर्मा गर्म चपाती इसमें रख दीजिए। अब आपकी जो ये चपाती हैं इनमें सबसे नीचे वाली चपाती भी बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। जो भी कैसरोल में भाप बनेगी उससे जो पानी बनेगा वो नीचे कटोरी में आएगा और नीचे कैसरोल में आएगा। रोटियां बिल्कुल भी गीली नहीं होंगी। अब आपको क्या करना है, कैसरोल का ढक्कन लगा देना है। ये देखिए इस तरीके से आपकी रोटियां ये बिल्कुल ख़राब नहीं होंगी। अगर रोटियां बहुत ज़्यादा हैं, कैसरोल के ढक्कन से टच हो रही हैं, तो आप क्या करें कि इन रोटियों के ऊपर एक टिश्यू पेपर लगा दें इस तरीके से, और फिर आप ढक्कन बंद कर दें। अगर चपाती कम है, ढक्कन से टच नहीं हो रही है, तो बिना टिश्यू पेपर के भी कवर कर सकते हैं। ये टिप रोटियों के लिए बहुत ही अच्छी है। टिप नंबर टू, ये टिप है अदरक के बारे में। अदरक हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छा होता है, ये हमारे खाने के स्वाद को बहुत बढ़ा देता है। आज मैं आपको यहाँ अदरक के बारे में दो टिप शेयर कर रही हूँ। देखिए, पहला टिप तो ये है कि जब भी आप अदरक को छीलें तो आपको अदरक छीलने के लिए जो पिलर होता है उसका इस्तेमाल नहीं करना है, यानी कि छीलने वाला जो चाकू होता है उसका इस्तेमाल नहीं करना है। अदरक को इस तरह स्पून से आपको छीलना है। इससे क्या होता है, अदरक बहुत ही जल्दी छिल जाता है और इस तरह स्पून से छीलने से अदरक का वेस्टेज बिल्कुल नहीं होता है, क्योंकि इसका जो छिलका है एकदम पतला निकलता है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया तरीके से अदरक छिल चुका है। अब अदरक की दूसरी टिप में मैं आपको बताने वाली हूँ कि अदरक के पतले पतले लच्छे आप आसानी से कैसे कट करें। ये देखिए, जो पिलर होता है आपको वो लेना है और इस छिली हुई अदरक को इस तरीके से पील करना है। ये देखिए, चाकू से कट नहीं करेंगे, जो छीलने वाला चाकू होता है ना, मैंने वो लिया है। अब हमने सारी अदरक को ऐसे ही कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने अदरक को इस तरीके से छील लिया और अब आपको क्या करना है, कैसे इसके लच्छे निकालने हैं वो मैं आपको बताऊंगी। तो अब ये मैंने अदरक सारी इस तरीके से कट कर ली। अब आपको क्या करना है, इन्हें इस तरीके से एक दूसरे के ऊपर रखना है। इस तरह रखते जाएं और बहुत ही आसानी से अब हम ये अदरक के लच्छे कट करेंगे।
तो सारे पीसेस हम इस तरीके से रखते जाएंगे। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने बहुत सारे पीस एक साथ रख लिए। अब आपको क्या करना है, नाइफ़ लेना है और नाइफ़ से इस तरीके से इसे कट करना है। तो यहाँ पर पतले पतले लच्छे इस तरह आप कट करें, एक साथ काफ़ी सारे लच्छे कट हो जाएंगे और एकदम बढ़िया साइज़ के बहुत ही अच्छे लच्छे कट के तैयार होंगे। ये जो लच्छे हैं बहुत ही आसानी से कट गए हैं और लच्छे ऐसा नहीं है कि कोई मोटा हो कोई पतला हो, सभी एक साइज़ के कट के तैयार हुए हैं। ये देखिए आपको दिखा देती हूँ। इस तरह आप काफ़ी सारे लच्छे एक बार में ही काट कर रख लीजिए, इससे आपको बहुत ही आसानी हो जाएगी। जब भी आप कोई रेसिपी बनाएं तो फटाफट से इन्हें निकाल कर अपनी रेसिपी में डाल सकते हैं, आपका टाइम बहुत बचेगा। तो इन लच्छों को इस तरह कट करने के बाद आप किसी भी कांच की बॉटल में रखकर फ्रिज में स्टोर कीजिए और जब भी आपको इन्हें चाहिए फ्रिज से निकालिए और अपनी रेसिपी में डालिए। तो ये ट्रिक बहुत ही अच्छी है। टिप नंबर थ्री, ये टिप है हरा धनिया के बारे में। हरा धनिया हम सबके kitchen में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है क्योंकि ये हमारे खाने के स्वाद को बढ़ा देता है। आज मैं आपको बताऊंगी कि हरा धनिया को आप लंबे समय तक बहुत ही आसानी से कैसे स्टोर करके रख सकते हैं, क्योंकि जो हरा धनिया होता है बहुत जल्दी ख़राब होने लगता है और ख़ासकर गर्मी के मौसम में तो ये और भी ज़्यादा जल्दी ख़राब होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, हरा धनिया को मार्केट से लाने के बाद इसे पहले अच्छे से पानी से धो लें और धोने के बाद इसे किसी कपड़े पर रखकर अच्छे से पोंछ लें या हवा में थोड़ा सा सुखा लें, इसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए। उसके बाद इसकी ये जो जड़ें हैं, जो पीछे वाला हिस्सा है, ये निकाल दें और जो भी ख़राब पत्ते हैं उन्हें भी आप हटा दें, क्योंकि ये जो ख़राब पत्ते हैं बाकी के धनिए को भी ख़राब कर सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे तरीके से हमने धनिए को साफ़ कर लिया, जो ख़राब पत्ते थे वो निकाल दिए और इसकी जड़ें वगैरह हमने हटा दी। और ये जो धनिया है मैंने धोने के बाद पहले से ही अच्छे से पोंछ के रखा हुआ था, इसमें पानी बिल्कुल नहीं है। अब आपको क्या करना है, ये जो धनिया है इसे आपको कट कर लेना है। तो इस तरीके से हम धनिया को रफली कट कर लेंगे। तो ये धनिया मैंने कट कर लिया है। इस तरह धनिया को रफली कट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको कोई एक बॉटल लेनी है, कांच की या प्लास्टिक की कोई भी बॉटल ले लें, लेकिन बॉटल जो है वो एयर टाइट होनी चाहिए। अब इस बॉटल का ढक्कन बंद कीजिए और इसे फ्रीजर के अंदर रख दीजिए। और जब भी आपको फिर ज़रूरत हो धनिए की, इस बॉटल में से धनिया निकालिए, इस्तेमाल कीजिए और बचे हुए धनिए को वापस से फ्रीजर में रख दीजिए। इस तरह ये धनिया बहुत दिनों तक एकदम फ्रेश बना रहेगा, बिल्कुल ख़राब नहीं रहेगा। बस ध्यान रखें कि बॉटल को फ्रीजर में रखें। तो ये टिप धनिए को लंबे समय तक फ्रेश रखने के लिए बहुत ही अच्छी है। टिप नंबर फोर, पूरियाँ तो हम सभी अपने घर में बनाते हैं, लेकिन कुछ लोगों की शिकायत होती है कि उनकी पूरियाँ एकदम फूली फूली नहीं बनती, पूरियाँ पिचक जाती हैं। तो आज मैं उनके लिए एक बहुत ही अच्छी टिप शेयर करने जा रही हूँ, जिससे जो पूरियाँ एकदम फूली फूली गोल मटोल बनेंगी। तो आपको क्या करना है, देखिए सबसे पहले जब आप पूरी का आटा लगाएं तो अगर आप नमक वाली पूरी पसंद करते हैं तो इसमें थोड़ा नमक डाल दें, बिना नमक की पसंद करते हैं तो नमक को स्किप कर दें। तो मैंने तो थोड़ा सा नमक डाल दिया पहले, और अब ये मैंने ली है आधा छोटा चम्मच चीनी और ये मैंने आटे में डाल दी है। देखिए बहुत ज़्यादा चीनी नहीं डालनी है।
आधा छोटा चम्मच चीनी काफ़ी होती है। अब चीनी को मिक्स कर दिया है और अब हम इस आटे में पानी डालेंगे और इसका डो लगाकर तैयार करेंगे। पूरी के लिए डो थोड़ा हार्ड लगाएँ। तो इस तरह पहले डो लगा लें अच्छे से गूंद कर और फिर बाद में इसमें डाल दें आधा से एक चम्मच घी और इसे एक बार फिर से अच्छे से गूंद लीजिए। घी या ऑयल जो भी पसंद करते हैं वो आप डाल सकते हैं। और बस अब हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देते हैं। और यहाँ पर 10-15 मिनट हो चुके हैं। एक बार फिर से हम इस आटे को गूंद लेंगे लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए। और बस अब आपको क्या करना है, इससे पूरियाँ बनाकर तैयार करनी है। तो पहले इससे लोइयाँ बना लेते हैं और अब मैं आपको दिखाऊंगी कि जो पूरी है ना वो एकदम फूली फूली बनेंगी, बहुत ही बढ़िया। तो सारी लोइयाँ आपको इस तरीके से तोड़नी है और बना लेनी है। तो ये हमने चिकनी सी लोई बना ली। तो लोई बनाने के बाद आपको ये जो लोइयाँ हैं इन्हें बेल लेना है। तो यहाँ पर ये हमने देखिए पूरी को बेल लिया। इसे बेलते समय आपको ध्यान रखना है कि एक जैसा बेलें, कहीं से पतला कहीं से मोटा ना बेलें। अब हम पूरियों को फ्राई कर लेते हैं। तो पूरी फ्राई करते समय पहले तो आपको ये ध्यान रखना है कि ऑयल जो है वो एकदम तेज़ गर्म होना चाहिए और गैस का फ्लेम भी हाई होना चाहिए। जैसे ही आपने ऑयल में पूरी डाली इस तरीके से इसे दबाना है। झड़ से इसे इस तरीके से दबाएं। ये देखिए एकदम फूल गई पूरी। और बस इस तरीके से जब पूरी फूल जाए तो इसे पलट दें। और ये देखिए एकदम बढ़िया फूली फूली पूरी तैयार हुई है। फिर से आपको दिखा देती हूँ। देखिए हमने ऑयल में पूरी डाली और डालते ही इसे इस तरीके से दबाया और ये देखिए एकदम से पूरी फूल चुकी है। और जो पहली वाली पूरी है इसे निकाल लेते हैं, बहुत ही बढ़िया सिक गई है और इसे पलट देते हैं। तो बस आपको एकदम फूली फूली पूरी बनाने के लिए दो बातों का ध्यान रखना है। एक तो आटा लगाते समय आधा छोटा चम्मच उसमें चीनी डाल दीजिए और दूसरा इन्हें तेज़ गर्म ऑयल में फ्राई कीजिए और इन्हें दबाकर फ्राई कीजिए तो एकदम फूली फूली बनेंगी। टिप्स एंड tricks पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर करें।